हलो डियर फ्रेंट्स, विल्कम टो आर चैनल, मैस्ट डिकोडर, आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं, जो आपकी एनलोगी से कुश्चन पूछे जाते हैं, वो सभी हमने 2020 और 2019 में जितने भी कुश्चन पूछे गए हैं, इसमें हमने उठा लिया है SSTCGL और SSTCGL की, ठीक है, और ये क्लास आज की पहली क्लास है, इसके बाद में इसकी एक और क्लास होगी, जिसमें 50 कुश्चन होगी, और इसी से आप लोगों को सारे कुश्चन कवर हो जाएंगे, SSTCGL हो, CHSL हो, MTS हो, SSTGD हो, और आप इसका NTPC Railway Group D में बेनिफिट उठा सकते हैं, इस क् से आपको दो कुश्चन प्रतेक एक्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, तो आज का जो पहला प्रस्न है, पूछा गया है, चार दिये गए सब्दों में से तीन किसी तरह से समान है, जबकि एक असंगत है, असंगत का चैन कीजिए, छत, दीवार, जमीन, तो छत, दीवार जमीन क्या है, ये एक, देखो, ये क्या है, ये तीनों का कंबिनेशन होता, जबकि पंखा जो होता, क्या होता, पंखा क्या होता, आपका डिफरेंट होता, क्योंकि ये मसीनरी चीज है, पंखा क्या होती, मसीनरी चीज होती, तो आपसर नंबर B क्या हो जाएगा, इसका रा तो कौन होगा दुकान दर्जी होता तो कपड़े से कौन संबंदित होता दर्जी तो आफसर नमबर वन क्या हो जाएगा राइट इंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रस्म पूछा गया जिस प्रकार से कहा गया सब्दों के बीच में वही संबंद है जो दिये गए तो बात सही है लेकिन क्या कमल पूल होता तो तौह बात धात होती तो यह सही होता रियाल क्या होती मुद्रा होती तो आफसर नमबर वी क्या हो जाएगा इसका राइट इंसर हो जाएगा इसका क्रम बदलने से यह क्या हो गया यह गलत हो गया वैसे यह राइट इंसर हो जा तो लाल्ची का उदार क्या है अपोजिट दिया हुआ तो प्रतिसोध का संबंध क्या हो जाएगा प्रतिजिंसक हो जाएगा नहीं निरुत्साही हो जाएगा नहीं विरोधी हो जाएगा नहीं करुणा सील हो जाएगा क्या हो जाएगा प्रतिरोध का प्रतिसोध का करुणा शील हो जाएगा। आपसार नंबर फोर क्या हो जाएगा। राइट एंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला पुसने। पहिया में क्या होती द् Seb noted तो तारा में क्या होती इस यह हमें सही लग आगर में क्या में कुर्सी नहीं किताब नहीं तो आपसा नमबर भी राइट इंसर उसके बाद में अगला प्रुसन है दीवार जो है इटों से बनती तो कपड़े से क्या बनता कपड़े स्थ सूट बनता इसकार्ट बनता जीजयाइल बनता मिल बनता चल्द सें पूछा गया दिये गए विक को में से उससब्द का चैन करें जो दिए गए विकल्फों के सब्डों के समानें इसलिए उस्यों से संबन्द थी चील क्या होती इससे नहीं सार्क नहीं उप्राइन नहीं्च परईया क्या होती इसके आफसर नंबर एक क्या हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रस्ट पूछा गया है भोजन में रसुईया होता क्या होता बोजन के लिए रसुईया होता चित्रकार के लिए चित्र होता तो भोजन में अब यहां पे क्या होता है डाक्टर के लिए फिटल होस्पिटल इधर होता डाक्टर तब तो आफसर नमबर भी क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा उसके बात में अगला इसमें पूछा असंगत कौन तीन एलमूनियम इस्टील जस्ता तो आप जानते इसमें जो डिस्ट होगा वह कौन सा होगा और यह निफरेंटиса उस्टा पारे से या भाब से पकाना तो सभी को यह ग्रिल का मतलब होता पकाना लेकिन आग क्या है इसमें डिप्रेंट है आपसा नमबर सी राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला पुझन है गोडा जो ऊंट होता वह होदा से संबंधित होता तो उसी तरह से घोडा किससे संबंधि सो घोड़े में क्या होता है गोड़े में जो होता वह आपकी काथी होती क्या होती काथी काथि अगर बर वन ड्रफ इन्सर और किसे जिस तरह चुबना किस से कि चुर्फ क्या होता तो सही होता कब कर तरतरी बिलकुल नहीं गुलाब का लालиться ने इसके बाद में कि कियाना क्वैकं क्योंता तो गुर गुराना क्या होता कुरकुडाना होता वोड़ आवाज होती तो पुर्खुड़ाना क्या होता एक आपका तर्राना होता आपसर नमबर भी राइट इंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला पुस्ने इंटों से घर बनता तो टहनी ओसे क्वलती लगड़ी बनती आग बनती घूस्ला बनती पेड़ बनती तो टेहनी से बनाया जयाता आपका गोसला बनाया जाता इस के बाध में अगला चार असंगत कौन से टालर याल ये सभी मुद्रा के नाम जब कि धन क्या है अबम सबस्क्राइब पर शहेंगत का चेरी चाकून से लगता जबकि छेनी चुरी चाको ये क्या है तो आपसन नंबर A राइट एंसर हो जाएगा तो सुई सिलाई से उसी तरह से संबंदित है जैसे माइक्रोग साला से लिंक से विज्ञान से आवर्धन से तो माइक्रो इसकोप जो होता वो आपका संबंधित होता माइक्रो इसकोप आवर्धन से संबंधित होता किस से आवर्धन से अफसर नमबर D क्या हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला पूछा गया है उस विकल्प का चैन करें जिसका तीसरे पद के साथ में वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले से है खेत का संबंध क्रिशक चे तो वेद साला का संबंध किस से होता खगोल विच से आफसा नमबर भी राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला पूसरे एक निश्चित कूर्ट भासा में गुलाबी को लकडी कहा जाता गुलाबी को लकडी कह दिया लकडी को क्या कह दिया कूपन को क्या कह दिया रंग कहा जाता रंग को क्या कहा जाता पिन कहा जाता यहां पर बुरा नहीं होगा रंग को पिन कहा जाता तो निम लिखित में से किस प्रियोग को लिखने के लिए किसका प्रियोग किया जाएगा तो आप जानते हो रंग को पिन कह दिया गया ठीक है रंग को पिन कह दिया गया रंग को पिन कह दिया गया तो हम लिखेंगे किस से हम लिखेंगे भी रंग से लिखेंगे रंग से लिखेंगे तो आपसा नंबर 4 क्या हो जाएगा इसका राइट अंसर हो जाएगा या कि उसके बाद में अग्ला प्रसंद पूछा गया है चार-सब्द दिये गए हैं जिनमें से तीन किसी तरह से समान है जब कि एक असंगत है असंगत का चाहिन कीजिए विश्द को सब्द को सुष्ट को सुष्ट क्या है आपकी तो पूल में गुलधस्ता फूल क्या होते गुलधस्ते में तो यह क्या हो जाएगा सही हो जाएगा जोंकि देखो खिलाडी क्या होते टीम में होती तो फूल क्या होते उसी तरह गुल दस्ते में होते तो आफसर नंबर भी क्या हो जाएगा इसका राइट इंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रसंदेखते हैं थकान है तो आराम करोगे तो भोजन होगा नहीं भूख होगी तो भोजन पानी पानी होगा तो प्यास यह भी अपोजिट दिया हो रोग क्या होगा रोग के लिए आउसद होती तो आफसर नंबर सी क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा आफसर नंबर सी राइट बस तो सभी क्या होते यातायात होते जबकि पेट्रोल आपका डिफ्रेंट है जबकि एक एंधन होता आपसर नंबर एक हो जाएगा राइट इंसर हो जाएगा उसी प्रकार अगला दिया चार सब्च दिये तीन किसी तरह समप क्या है समान है जबकि असंगत को चैन करना मरमत तुरुट दोस्त गलती तो यह सभी क्या हैं गलती जब कि मरमत भिग्ड़ी हुए चीज़ को बनाना तो अबसा नमबर A क्या हो जाएगा इसका राइट इंसर हो जाएगा। है उसके बाद में अगला है पत्तियों में सरसराहट होती क्या होती सरसराहट सियार में गर्जन होती बारिस में क्या होती टिप टिप घंडी मंदिर में होती इसका कोई संबन नहीं नगाड़ा में जनक नहीं तो बारिस क्या होती टिप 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 होती आपसर नमबर भी क्या हो जाएगा राइट इंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रुष्ण मगर मच्छ सांप होता तो गोंदा क्या होता मगर मच्छ एक सांप की प्रजात होती सांप की तरह होता तो उसी प्रकार गोंदा क्या होता एक गिर्गिट होता तो आपसर नमबर एक क्या हो जाएगा इसका राइट इंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला पुस्म है असंग कनाडा जया वर्फ के जो घर बनाके वर्फ के अंदर रहते हुए उन्हें इगलू कहते हैं जबकि अस्तबल भी एक क्या होता घोनों का रहने का इस्थान जबकि आंगन क्या है डिफ्रेंस है आपसर नंबर एक क्या हो जाएगा राइक एंसर हो जाएगा उसके बात में अगल सक्ट का जो महतर को वह वाक्त होता वारन दाब का क्या होता दाब का जो होता वहाथ उसके बार यसानबर और तो यहीं आपसर हो से नंबध है तो आपसर नंबर सी क्या हो जाएका राइट एक उससे पकाँ होती है भगध헃 क्या हो जाएगा सीर होता तो शीषाल है तो आपसर से चें से उसी तरह से संबन्द्र भें का oversim मन का हार से होता मोती से समुद्र से आभूसंड से तो मन का जो होता वो आपका हार से संबन्दित होता जैसे कड़ियां जूड़ी होती कड़ियों से चेन बनती है उसी प्रकार मन का से क्या बनता हार बनता तो आफसान नंबर ए राइट एंसर उसके बाद में अगला ठकान का आराम से होता तो रोग के लिए आवसाद भी एक उप्चार होती तो ठकान के उप्चार के लिए आराम होती आफसा नमबर सबसी यह हम लोग पढ़ चुके पेटरोल इसमें डिफ्रेंट है इंधन सं सक्या होते वाहाए उसके बाद यहीं हम लोग पर चुकी है इसमें क्या होती मरम्मत मतलब फिर से तूट मतलब गल्टियां अज हौना हमसे उसके व्कांच का चैन के जिसमें सब्दों के सबस्कार टाप से बारा सिंगा किस से होगा म्रग से होगा तो आपका बारा सिंगा किसे हुगा किसे उम्रग से अपसर नंबर एक हो जाएगा राइट इंसर उसके बाद में अगला पुछले समुचे का समुच का समुच जो दिया होता समुच्छे का चैन कीजिए पट्री पिन ड्राइबर आकास पाइलेट एयर होस्टीस समुद्र पोत कप्तान रोड बस कंडुक्टर तो कौन सा आपसन जो है इसका साइट सही एंसर तो रोड बस कंडुक्टर रोड पे बस चलती बस में कंडुक्टर आपसन नंबर डी राइट इंसर उसके बाद में अगला पुछले जहगड़ा युद्ध से उसी तरह संबंधित जैसे तुटी किस से संबंधित उतुछ जो हो पुच्छे को दर साते उसी तरह सार्क डाल्फिन चमगादर बिलकुल नहीं खेल इतलीट भाला बिलकुल नहीं बंदर चिंपांजी गोरिल्ला यह एक ही प्रजात की आपसर नंबर सी क्या हो जाएगा राइट एंसर जबकि सरी सर्फ सांप तोड़ नहीं होता उसके बाद मे अगला पुर्फ्स नहीं बहुतर। से आनन्द दुखी उदास एकांगी डुखी जब कि आनद्ड क्या है इसका पोजट अपसर-नंबर एक्क्या हो जाएगा राइट एंस उसके बाद में अगला मेर्य मेटर मेटर से संबन्नित एनिमो-मीटर किसे होता है थर्मामीटर आइटन से नहीं ताफपान वोल्ट मीटर नहीं इसके श्केयर के नहीं इन इमीटर भी दुद्धारा से आफसर नंबर एक हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला पुस्थे चार सब्दों में से तीन एक तरा से भिन है जब कि यह संगत हिरन मेमना बच्छडा सावत यह क्या है बच्छों के नाम है जब कि हिरन क्या है एक तो आ आफसर नंबर सी क्या हो जाएगा राइट एंसर और इसी के साथ में यह हमारी क्लास इसमें 47 कुस्टे कंप्लेट होती है आप लोगों को यह क्लास पसंद आती तो लाइक करना सेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मिलता हूं आप लोगों को नेक्ट वीडियो में ठी जाए हिन दोस्तों